हेलो नमस्कार दोस्तों यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। दोस्तों आपको मैं बताना चाहता हूं कि उत्तर प्रदेश भूमि सुधार अधिनियम MCQ OMR based ये पार्ट सेकंड में है, तो पार्ट फर्स्ट मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, लिंक डिस्क्रिप्शन में वहाँ से देख लेना और इसको अच्छे तरीके से करते हैं कवर, और जिससे कि आपके MCQ हो जाएंगे, पेपर आप अच्छे तरह दे दोगे। सबसे अब इसमें है अपना अपना क्वेश्चन बोल रहा है गाँव सभा वाला। तो दोस्तों गाँव सभा है, गाँव सभा की जो शक्तियाँ होती हैं वो 117 धारा है, ध्यान रखना 117 में 117 के अनुसार गांव सभा को निहित किया गया है, जिसमें कि अगर भूमि, वृक्ष, विनाश से ये सब चीज़ें अगर है तो वो ग्राम सभा है, ठीक है। उपरोक्त इसका सभी इसका आंसर हो जाएगा। ये क्वेश्चन ये बोलता है कि गांव सभा में निहित की गई भूमि कौन सी है, ये सभी इसमें हो जाएगा। ओके, अब 53 नंबर क्वेश्चन ये भी बोलता है कि किस धारा के अनुसार राज्य सरकार को शक्ति मिली है गांव सभा में भूमि निहित करने की, वो 117 के अनुसार है, ये मैंने आपको बताया है, ठीक है। अगला ये क्वेश्चन बोलता है निम्नलिखित में से किसको 117 के अनुसार ग्राम सभा में भूमि माना गया है, सब कुछ माना, बाजार, तालाब, जलमार्ग का रास्ता, ये सब इसका आंसर हो जाएगा ग्राम सभा के, ग्राम सभा की 117 की धारा के अनुसार। ये तो आपको याद हो गया होगा अच्छे तरीके से। अगला क्वेश्चन बोलता है उत्तर प्रदेश में कितने एकड़ से अधिक जोत पर प्रतिबंध लगाया गया। तो दोस्तों कितने एकड़ से अधिक, कितने एकड़ से अधिक जोत पर प्रतिबंध लगाया, वो 30 एकड़ से अधिक, याद कर लेना दोस्तों, इसका आंसर आ हो जाएगा, 30 एकड़ से अधिक जोत पर प्रतिबंध लगाया गया है। अगला बोलता दोस्तों पहले जो अधिनियम, इस अधिनियम में जो जोतदार जो व्यवस्था थी, कितने प्रकार की जोतदारियां थी, जो थी 14 प्रकार की जोतदारियां, ठीक है, 14 प्रकार की जोतदारियां थी पहले, सबसे पहले जब शुरू में थी, ध्यान रखना 14 प्रकार की जोतदारी। फिर उसके बाद 4 प्रकार की हुई, जो 4 प्रकार की क्या हुई 1950 की कानून में 4 प्रकार की वही भूमिधर, सीरदार, अधिवासी और आसामी हुए। फिर उसके बाद 1977 में परिवर्तन किया गया, संशोधन किया गया 1977। अब उसमें है संक्रम्य अधिकार, असंक्रम्य अधिकार और आसामी और पट्टा, उसमें अव्यवस्था की गई है। इसने यही क्वेश्चन बोला है किस सन के एक्ट द्वारा भू राजस्व भूस्वामियों के नामों में परिवर्तन किया गया है, 1977 ईस्वी के यूपी एक्ट नंबर 8 में, याद कर लेना 1977 के, 1977 के ईस्वी के जो भी है 1977 में संशोधन किया गया यूपी एक्ट नंबर 8 में, ठीक है। सात एक्ट नंबर 7 नहीं है, एक्ट नंबर 8 है। ओके, अगला क्वेश्चन बोलता है सीरदार क्या है। दोस्तों सीरदार जो है वो भूमि पर मौसमी एवं उत्तराधिकारी अधिकार रखते हैं, जो मौसमी अधिकार होते हैं वो रखते हैं, ठीक है। तो सीरदार आपको हो जाएगा, सीरदार मौसमी अधिकार जो रखते हैं उसको बोलते हैं भूमि पर। अगला बोलता है धारा 12(1 के अनुसार, 12(1 बहुत इंपॉर्टेंट है, 12(1 के अनुसार पूर्ण कब्जा प्राप्त करने के लिए निम्न प्रक्रिया अपनाई जाती है। अगर कब्जा आपको दोबारा से चाहिए अपनी भूमि का, तो उसके लिए प्रार्थना पत्र देना होगा। आपको पर क्या देना पड़ेगा? प्रार्थना पत्र। ध्यान रखना बारह एक आप लिखो, बारह एक में अगर आपको पुनः कब्जा चाहिए, पुनः कब्जे के लिए आपको क्या करना पड़ेगा? प्रार्थना पत्र देनी है। क्या देनी है? प्रार्थना पत्र देना है। और जो प्रार्थना पत्र होगा वो आप कितने, वो एक साल के अंदर आप दे सकते हो। एक साल के अंदर, कितने वर्ष तक? एक वर्ष के अंदर आपको देना है, ठीक है। आ इसका आंसर हो जाएगा। और जो अगर आपको प्रार्थना पत्र अगर आपकी नहीं संभाली जाती तो आप अपील कर सकते हो, अपील आप कर सकते हो नब्बे दिनों के अंदर, नब्बे दिनों के अंदर आप अपील कर सकते हो। क्या कर सकते हो? अपील कर सकते हो, ठीक है। अब ये बहुत इंपॉर्टेंट है, सिर के कासत, सिर के कासत काश्तकार किस धारा में वर्णित है? सिर के काश्तकार धारा दस में वर्णित है, ठीक है। दस में सिर के काश्तकार, सिर के काश्तकार को वर्णित किया गया है, ओके। अब, अब आता है ये केस लो, ये केस बोला सूर्यपाल सिंह बनाम उत्तर प्रदेश सरकार का जो वाद है वो किससे संबंधित है? ये ध्यान रखना, पुनर्वास अनुदान से। किससे है? पुनर्वास अनुदान, ठीक है। अगला क्वेश्चन ये बोलता है, यहाँ पे देखो, पुनर्वास जो अनुदान है जो है वो अधिकार पाने का वो धारा कौन सी में है? पुनर्वास वाला भी आ जाएगा आपका। पुनर्वास याद करना, पुनर्वास धारा तिहत्तर में है। कितने में? तिहत्तर में दिया गया पुनर्वास अधि-, अधिकार पाने का जो है, बाईस का आंसर हो जाएगा पुनर्वास अनुदान पाने का अधिकार है वो तिहत्तर में दिया गया है, ठीक है, इससे संबंधित है। और इसका जो केस है वो सूर्य सिंह बनाम उत्तर प्रदेश है, ध्यान रखना, पुनर्वास अनुदान, ओके। तो आपको बता रहा हूँ पुनर्वास अनुदान कौन सी धारा से है? तिहत्तर से है, अधिकार पाने का। बाईस का आंसर हो जाएगा इसका, ठीक है, बाईस का आंसर हो जाएगा। जिसका केस है वो सूर्य सिंह बनाम उत्तर प्रदेश है। अगला क्वेश्चन बोलता है गाँव सभा की भूमि, गाँव सभा, फिर से गाँव सभा आ गया। गाँव सभा की भूमि के अध्यासन के लिए दंड की निम्न प्रावधान है। दंड, गाँव सभा की भूमि पर कुछ करे उसको दंड किया दिया जाएगा। जो दंड जो दिया जाता है वो 123 खा के अनुसार दिया जाता है, ठीक है। हाँ, इसका आंसर हो जाएगा। अगला बोला समर्पण शब्द का मतलब क्या होता है दोस्तों? दोस्तों समर्पण शब्द का जो मतलब होता है, मतलब कि जो जमीन है उस जमीन को छोड़ देना, समर्पित कर देना सरकार को, या इस्तीफा दे देना, तो समर्पण का जो अर्थ हो जाता है, समर्पण की जो धारा है वो सभी हो जाएगा इसका आंसर, ठीक है, समर्पण हो जाएगा। जो समर्पण, आ, ओके, समर्पण जैसे एक सौ तिरासी, एक सौ चौरासी, एक सौ पिचासी की धारा में है वो उसमें दिया गया एक होता है, ठीक है। अब बोला समर्क, समर्पण के लिए, समर्पण के लिए किसको प्रार्थना पत्र देना आवश्यक होता है? किसको देना होता है? तहसीलदार को देना होता है। समर्पण के लिए हम किसको देंगे? तहसीलदार को। याद कर लेना, तहसीलदार को हम पत्र देंगे, प्रार्थना पत्र।
ओके, अगला बोलता है आसामी द्वारा समर्पण अधिनियम। देखा, आसामी द्वारा, आसामी द्वारा जो समर्पण जो दिया जाता है वो एक सौ चौरासी की धारा में दिया जाता है, ये ध्यान रखना। देखो आपको बताता हूँ, एक समर्पण वाला है जो एक सौ तिरासी, एक सौ चौरासी और एक सौ पिचासी में दिया गया है, और एक परित्याग, परित्याग एक सौ छियासी में है। जो एक सौ तिरासी है उसमें असंक्रमण अधिकार वाले एक सौ तिरासी में देते हैं, और एक सौ चौरासी में आसामी द्वारा एक सौ पिचासी होता है, नोटिस होता है, सूचना, ठीक है, नोटिस दिया जाता है, ओके, एक सौ पिचासी में। तो ये बोला आसामी के द्वारा जो समर्पण किया जाता है वो, वो होता है एक सौ चौरासी में। किसमें होता है? एक सौ चौरासी में आसामी के द्वारा। और ये अब एक चीज़ और दिखा, एक सौ तिरासी किसके लिए? वो असंक्रमण अधिकार वाले, असंक्रमण अधिकार वाले जो होते हैं भूमिधर, उनके लिए होता है। और एक सौ पिचासी भी आप लिख सकते हो, वो होता है नोटिस होता है। क्या होता है? नोटिस, सूचना दी जाती है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? एक सौ चौरासी इसका आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन ये बोल रहा है असंक्रमणीय अधिकार वाले जो भूमिधर होते हैं वो समर्पण किसको देंगे? मैंने आपको बताया एक सौ तिरासी में देंगे, तो इसका भी आंसर हो जाएगा असंक्रमणीय अधिकार वाले को एक सौ तिरासी में दिया जाएगा। ओके, परित्याग, फिर उसके बाद परित्याग होता है, परित्याग एक सौ छियासी में दिया जाता है। ध्यान रखना परित्याग जो दिया जाता है वो एक सौ छियासी में परित्याग दिया जाता है, बहुत इंपॉर्टेंट है ये। ओके, परित्याग सबसे क्या तात्पर्य है? परित्याग सबसे तात्पर्य है भाई जोत की भूमि हटा देना या उससे पूर्ण रूप से त्याग देना, जोत का प्रयोग नहीं करना, पूरी तरीके से त्याग कर देना, उसको परित्याग बोलेंगे, तो उसके अंदर आ जाएगा आपका। ओके, अगला बोलता है समर्पण का नोटिस। ये समर्पण का नोटिस भी मैंने आपको बताया दोस्तों, वो एक सौ पिचासी में बताया गया है, ठीक है। एक सौ तिरासी में क्या था? असंक्रमण अधिकार वाले अपना समर्पण करेंगे। एक सौ चौरासी में क्या है? असामी करेगा। एक सौ पिचासी में क्या करेंगे? नोटिस होगा, समर्पण का नोटिस। ओके, अब एक केस बोला इन्होंने, इन्होंने बोला अवतार सिंह बनाम सभा, गाँव सभा लिख सकते हो, अवतार सिंह बनाम गाँव सभा, ये है किससे संबंधित है, ये भी आपने लिख देना, गाँव सभा या परित्याग से संबंधित, ठीक है। पर एक ये केस भी याद करना है आपको, परित्याग से संबंधित है। ब्रिज किशोर बनाम, ये भी परित्याग से संबंधित है, ठीक है, ब्रिज किशोर। ओके, ब्रिज किशोर लिख रख सकते हो आप, याद कर लेना इनको। अगला क्वेश्चन आपको बोलता है समर्पण की कार्यवाही में समर्पण की इच्छा किस रूप से की जाती है? वो जो की जाती है दोस्तों, अगर आपको समर्पण करना है, सिंपल सी बात है कि मुझे समर्पण करना है तो मैं वहाँ जाके बोलूँगा थोड़ी ना, लिखित रूप से दूँगा, ठीक है। तो इसका आंसर हो जाएगा लिखित रूप से। समर्पण जो किया जाता है वो किया जाता है समर्पण लिखित रूप से, ठीक है दोस्तों, लिखित रूप से किया जाता है। अगला क्वेश्चन हम देखते हैं, कब्जे को छोड़ देने का, छोड़ देना किसका आवश्यक तत्व है? कब्जे को छोड़ देना ये है समर्पण का, ठीक है। कब्जे को छोड़ देना वो है समर्पण का, याद कर लेना इसको अच्छे तरीके से।
अगला बोला जोत का प्रयोग न करना किसका आवश्यक तत्व है? परित्याग। जोत का ध्यान रखना, समर्पण और परित्याग वाला अच्छे तरीके से कर लेना। जोत का प्रयोग न करना, जोत का प्रयोग न करना वो किसका है? परित्याग का। कब्जा छोड़ देना वो समर्पण का हो जाता है, जोत का प्रयोग न करना वो है परित्याग के हो जाएगा। अगला बोलता है किस धारा में प्रावधान किया गया है कि एक भूमिधर को उसकी जोत से बेदखल नहीं किया जा सकता। अब ये ध्यान रखना, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। मतलब कि एक भूमिधर को, एक भूमिधर को उसकी जोत से बेदखल नहीं किया जा सकता। वो दोस्तों आपको बताओ धारा 199 है, याद कर लेना, धारा 199, ठीक है, धारा 199 में बेदखल नहीं किया जा सकता, 199 में। अगला बोलता है आसामी, आसामी को बेदखल करने के कौन कौन से आधार है? आसामी को दोस्तों हम आ, इच्छा पर आधारित, अगर वो आसामी चाहता है तो इच्छा पर आधारित की जा सकती है उसकी इच्छा पे, और जोत की किस्म पर, अगर जोत की किस्म अगर गलत किस्म की फसलें उगाएगा तो उससे भी बेदखल किया जाएगा। तो ये आ और बा दोनों इसका आंसर हो जाएगा। अगला बोलता है प्रेम प्रकाश बनाम सहायक कलेक्टर जो वाद है वो किससे संबंधित है? दोस्तों वो जोत की किस्म पर आधारित है, ठीक है, जोत की किस्म से आधारित है प्रेम प्रकाश बनाम, ओके रुक जाओ एक मिनट। अगला बोलता है साधारणतः गाँव सभा द्वारा बेदखल का मुकदमा कहाँ दायर किया जाएगा? गाँव सभा द्वारा जो बेदखली की जाती है वो कहाँ मुकदमा किया जाएगा? वो कलेक्टर के पास, कहाँ पे? कलेक्टर के पास किया जाएगा। अगला बोलता है आसामी निहित होने की दिनांक से कितने मियाद काल में 112 212 के अधीन बेदखल किया जा सकता है? दस वर्ष, दस वर्ष के निहित होने पर बेदखल किया जाएगा 212 आसामी, ठीक है, 212 आसामी 10 वर्ष में। अगला दोस्तों क्वेश्चन बोलता है मालगुजारी, जो मालगुजारी वसूल की जाती है सरकार के द्वारा, मालगुजारी की वसूली कितनी रीतियों से की जा सकती है? वो याद कर लेना दोस्तों, कितनी, वो है सात रीतियों से जो मालगुजारी, ठीक है, मालगुजारी वाला आप पढ़ लेना अच्छे तरीके से। मालगुजारी जो है वो सात रीतियों से, सात रीतियों से की जाती है। मालगुजारी जो वसूल की जाती है कौन सी धारा में की जाती है? मालगुजारी याद कर लेना दो सौ नवासी उन्यासी अस्सी, ठीक है, टू सेवन नाइन उन्यासी बोलेंगे, दो सौ उन्यासी के द्वारा, दो सौ उन्यासी के अनुसार मालगुजारी वसूल की जाती है।
उनासी नवासी है ना?
है नवासी, सॉरी नवासी, फिर उसके बाद अस्सी आएगा ना, हाँ ठीक है भाई,
उनासी अस्सी नवासी नब्बे।
उन्यासी, उन्यासी है ये, ठीक है भाई, उन्यासी है, थोड़ा इंग्लिश में होता है टू सेवेंटी नाइन होता है, तो उन्यासी कर लेना, चाहे आपको पढ़ ही रहे हो आप, वो नवासी होता है। अगला बोलता है मालगुजारी की वसूली कौन सी रीति द्वारा की जाती है? दोस्तों मालगुजारी जो है वो सभी रीतियों द्वारा, मांग पत्र, गिरफ्तारी, जोत की कुर्की, कैसे भी की जा सकती है।
ये रहा माल गुजारी की जो वसूली मेन होता है दोस्तों, रिस नहीं वो सबके द्वारा की जा सकती है, कुर्की, रिसीवर, है ना, सबके द्वारा, इसमें भी वही आ जाएगा, इसका आंसर दा हो जाएगा। अगला बोला धारा दो सौ छियासी का में क्या था, रिसीवर की नियुक्ति का आधार। रिसीवर बहुत इंपॉर्टेंट है, रिसीवर, रिसीवर को पढ़े अच्छे तरीके से। रिसीवर की नियुक्ति जो होती है वो होती है दो सौ छियासी के अनुसार, और जो इसके जो नियुक्ति होती है वो कलेक्टर को, आ, कलेक्टर के को की जाती है, ठीक है, कलेक्टर के द्वारा। अगला बोलता है diamond sugar mills, diamond mills और उत्तर प्रदेश सरकार का जो केस है वो रिसीवर की नियुक्ति से है, ठीक है, उसको याद करना। एक केस है, वो क्या है केस, वो है डायमंड, डायमंड वाला याद कर लेना बस, ठीक है, ज़्यादा वो याद नहीं करना। अगला बोला अचल संपत्ति की कुर्की तथा विक्रय किस धारा में वर्णित है? अचल संपत्ति जो कुर्की की जाती है वो धारा की जाती है दो सौ छियासी में, ठीक है, वो दो सौ छियासी का था। अचल संपत्ति की कुर्की, अचल संपत्ति की कुर्की जो की जाती है वो है दो सौ छियासी में। अगला फिर एक और क्वेश्चन आ गया, रामलाल पोघार बनाम तहसीलदार। रामलाल जो है वो रिसीवर की नियुक्ति से संबंधित, रामलाल केस, जो केस है रामलाल, क्या है रामलाल, ठीक है, वो रिसीवर की नियुक्ति से संबंधित है। अगला बोल रहा है जो व्यक्ति गिरफ्तारी से बरी रहेंगे वह किस धारा के अंदर वर्णित है, दो सौ इक्यासी, ठीक है, जो गिरफ्तारी से गिरफ्तारी से बरी रहेंगे, गिरफ्तारी से बरी, ठीक है, दो सौ इक्यासी में है। अगला क्वेश्चन ये बोलता है निम्नलिखित में से कौन से व्यक्ति गिरफ्तारी से बरी रहेंगे, ये भी याद रखना, दो सौ इक्यासी में बोला है आवश्यक स्त्री, भारतीय सुरक्षा विभाग के कोई भी कर्मचारी, ठीक है, वो सब गिरफ्तारी से बरी रहेंगे, गिरफ्तार नहीं हो सकते। अगला क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, यह किस वाद में धारित किया गया है कि कोई व्यक्ति भारतीय सशस्त्र सेना में कार्यरत है तो वह राज्य सरकार ऋण वसूली के लिए गिरफ्तार नहीं की जा सकती, ठीक है, जो सेना में भर्ती है उसको ऋण वसूली के लिए अगर ऋण ले रखा है तो उसको गिरफ्तार नहीं किया जा सकता, वो जो है वो चित्रकेतु सिंह बनाम है, ध्यान रखना, ठीक है। जो सेना, अगर सेना में जो भर्ती है, सेना में भर्ती वाले व्यक्ति को कभी गिरफ्तार नहीं किया जा सकता, वो चित्रकेतु, किसमें, चित्रकेतु सिंह बनाम उत्तर प्रदेश, क्या उत्तर प्रदेश में बताया गया है। दाखिल खारिज करना, दाखिल खारिज का अर्थ होता है वार्षिक रजिस्टर में जोतदारों के नाम में परिवर्तन, ठीक है, जो रजिस्टर में जो वार्षिक जोतदारों के जो नाम में परिवर्तन करते हैं उसको बोलते हैं दाखिल खारिज, ठीक है, दाखिल खारिज कहा जाता है वार्षिक रजिस्टर में, वार्षिक रजिस्टर में जोतदार को जो किया जाता है, ठीक है, नामों में परिवर्तन। अब ये बोलता है इसका एक केस भी याद कर लेना, श्रीमती लखपति बनाम राजस्व, ये दाखिल खारिज से श्रीमती लखपति, ठीक है, श्रीमती लखपति क्या नाम है, वर्सेस राजस्व, ओके, ये हो जाएगा। अगला क्वेश्चन ये बोलता है रेवेन्यू मैनुअल के किस अनुच्छेद के अंतर्गत दाखिल खारिज की प्रक्रिया न्यायिक प्रक्रिया मानी गई है? वो दो नौ सौ ग्यारह अनुच्छेद, अनुच्छेद नंबर नौ सौ ग्यारह याद कर लेना, अनुच्छेद नंबर दो सौ ग्यारह। अब हेडिंग बनाया करो दाखिल खारिज, फिर उसके बारे में पॉइंट लिख लिया करो, ठीक है, जिससे दाखिल खारिज वाले पॉइंट आ जाएंगे आपके। अगला बोलता है किस वाद में निर्णित हुआ कि दाखिल खारिज की प्रकृति न्यायिक प्रकृति नहीं होती किंतु भू राजस्व के भुगतान से संबंधित है? वो है निर्मल सिंह बनाम रूप, रूप प्रताप नारायण, ठीक है। एक और केस आ गया दाखिल खारिज का, निर्मल सिंह बनाम रुद्र प्रताप वाला हो जाएगा। अगला फिर एक और क्वेश्चन, दाखिल खारिज की प्रक्रिया कब प्रारंभ होती है? वो जब भूमि के कब्जे में परिवर्तन होता है जब से प्रारंभ हो जाती है, ठीक है, जब भूमि के कब्जे के कब्जे में परिवर्तन होता है, ठीक है, परिवर्तन होता है जब से स्टार्ट हो जाती है। अगला क्वेश्चन बोलता है दाखिल खारिज की प्रक्रिया में परिवर्तन निम्न दो प्रकार से हो सकता है। दो प्रकार से होता है, एक तो उत्तराधिकारी द्वारा या अंतरण द्वारा, ट्रांसफर द्वारा, ठीक है, दोनों इसका आंसर हो जाएगा आ और बा, ठीक है। अगला फिर क्वेश्चन बोलता है दो खेतों को अलग करने के लिए उनके मध्य क्या बनाई जाती है? दो खेतों को अलग करने मेड़ बनाई जाती है, मेड़, ठीक है, मेड़, मेड़ भी इंपॉर्टेंट। अब आपको क्या करना, मेड़ एक हेडिंग लिखो मेड़, तो मेड़ के बारे में लिखना शुरू कर दो, ठीक है। मेड़ क्या होता है? दो खेतों को अलग करने के लिए एक मध्य बनाई जाती है, ठीक है, उसको मेड़ बोलते हैं। मेड़ कौन सी धारा में आएगा, मेड़ से एक संबंध, एक केस याद कर लेना, ठीक है। मेड़ वाला आता है जो आएगा वो इसमें दिया गया, बाकी तो है नहीं। मेड़ के बारे में, मेड़ के बारे में जो विवाद होता है उसको क्या कहा जाता है? उसको सभी कहा जाएगा, उसको सीमा विवाद भी कह सकते हैं, मेड़ विवाद, बाउंड्री विवाद, सभी इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है। मेड़ विवाद, जो मेड़ विवाद हो जाएगा वो सभी इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है। मेड़ विवाद, बाउंड्री विवाद, सभी विवाद हो जाएगा। अगला क्वेश्चन बोला भूमि संबंधित अभिलेख को तैयार करके करने और उन्हें रख रखाव के लिए किसका होना आवश्यक है? सीमा चिन्ह, ठीक है भाई, सीमा चिन्ह होना जरूरी है कि ये भाई ये सीमा चिन्ह भी होना जरूरी है, ठीक है, क्योंकि भाई कौन सी भूमि कहाँ की है वो सीमा चिन्ह बन जाते हैं। ओके, तो दोस्तों वीडियो अच्छी लगी लाइक करो, शेयर करो, और अगर आपको ये पीडीएफ चाहिए तो लो हिंदी बाबा के चैनल पर आप वो टेलीग्राम पर सर्च मारे लो हिंदी बाबा, ये सेम है, मैं वहाँ पे मिलेगा तो आपको हम एक बार हाई वाई कुछ नाम आप लिख देना, बाकी चाहिए तो आप वहाँ पे बोल सकते हैं, नोट्स आपको ये मिल जाएंगे और आपके एक और भी नोट्स बनेंगे और भी क्वेश्चन पेपर आपको समझाऊंगा, ठीक है। तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और जो भी आपके संबंधित है नोट्स चाहिए तो आप कमेंट जरूर करें। ओके, धन्यवाद।